तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, learn and earn के यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। हम अपने Web Development के कोर्स को आगे लेके बढ़ते हैं और आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो टॉपिक हमारा टाइम इंटरवल का। हम देखेंगे कैसे हम अपना date and time, sorry time interval नहीं, हम देखेंगे कैसे हम अपना डेट एंड टाइम को सेट करते हैं। तो बगैर टाइम ज़ाया किए हम जल्दी से अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम एक कंटेनर क्रिएट कर लेते हैं। तो div dot con और उसके अंदर कुछ भी लिख देते हैं, लाइक मैं लिख देता हूँ डेट एंड टाइम। तो इसके बाद हम स्क्रिप्ट टैग में जाते हैं और JavaScript के लिए स्क्रिप्ट लगा देते हैं। तो हम स्क्रिप्ट लिखते हैं और स्क्रिप्ट के अंदर हम क्या लिखेंगे, हम अपने डेट एंड टाइम को कैसे सेट करते हैं। तो उससे पहले हम पिछले सर्वर को डिस्पोज कर लेते हैं और एक नया सर्वर ओपन कर लेते हैं। तो हमारा नया सर्वर ओपन हो गया, हम इसको इंस्पेक्ट कर लेते हैं। तो कंसोल में जाते हैं तो कंसोल अभी खाली है क्योंकि अभी तक हमने JavaScript में कुछ भी नहीं लिखा। तो हम जाते हैं अपने स्क्रिप्ट में और लिखते हैं, देखते हैं कौन कौन सा मेथड है हमारे पास। तो let text is equal to, और टेक्स्ट के बाद हम अपनी किस तरह लिखेंगे, हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। तो न्यू ऑब्जेक्ट, अच्छा एक बात आपके सॉरी ऑब्जेक्ट लिखना था, मैं ये बता रहा था कि हम ऑब्जेक्ट एक क्रिएट करेंगे तो हम इसको न्यू डेट लिखेंगे, न्यू डेट। तो एक बात आप ध्यान रखिएगा कि जो टेक्स्ट होता है, जो ये न्यू, जिसके साथ भी हम न्यू के साथ काम करते हैं वो हमारा एक कंस्ट्रक्टर होता है और हमारे ऑब्जेक्ट को प्रेजेंट करता है। तो बेसिकली ये हमारा एक प्रोजेक्ट है, तो मैं ऑब्जेक्ट है, तो अब मैं इसके साथ साथ कर्ली ब्रैकेट्स लगाता हूँ और उनके अंदर अपना डेटा पुट करता हूँ। तो डेटा कैसे मैं एंटर करूँगा, उससे पहले मैं डेट के साथ स्मॉल ब्रैकेट्स लगाता हूँ और इसके अंदर मैं लिखता हूँ console dot log text, console dot log. तो here I got some problem. तो यहाँ पे प्रॉब्लम किस जगह पे आई है हम देख लेते हैं। Text is equal to new date और उसके बाद हमारे पास एक्सपेक्टेड एरर आ रहा है, तो मैं और इसके साथ साथ हमारे पास तो हम देख लेते हैं हमारे पास एरर किस चीज़ का है। तो हमारे यहाँ पे जो एरर है वो हमारे पास इस कर्ली ब्रैकेट्स के है। हम यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट्स को यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमने एक न्यू डेट का फंक्शन कॉल किया है ऑब्जेक्ट, और उसके बाद हम कंसोल डॉट लॉग और लॉग के अंदर हम अपना सिंपल टेक्स्ट लिख देंगे।
टेक्स्ट लिख दिया और टेक्स्ट के साथ साथ हम इसको सेव कर लेंगे। तो मैंने इसको कंट्रोल एस दबा के मैं इसको सेव कर लेता हूँ। सेव करके मैं अपने ब्राउज़र में जाता हूँ और देखिए हमारे पास टाइम आ गया। तो थर्सडे दिसंबर 16 2021 और उसके बाद दो बज के सोलह मिनट और उसके साथ साथ हमारे पास पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं एक और काम करता हूँ, मैं कहता हूँ कि इसके साथ साथ मैं यहाँ पे एक और मेथड को अप्लाई करता हूँ अपने डेट एंड टाइम के लिए। तो एक तो हमारे पास ये मेथड हो गया, दूसरा हमारे पास जो मेथड होगा वो होगा कि मैं इसको सेम कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी किया और नेक्स्ट लाइन में जाके। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे टेक्स्ट को स्पेलिंग थोड़े से चेंज कर देता हूँ ताकि हमारा एक नया वेरिएबल हो और डेट के अंदर मैं ज़ीरो पुट कर देता हूँ। तो मैंने डेट के अंदर ज़ीरो पुट कर दिया तो और बाकी सारों को मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। मैं इसको सेव करता हूँ और सेव करके मैं जैसे अपने ब्राउज़र पे आया तो देखें ये हमारे पास आ गया जनवरी एक उन्नीस सौ सत्तर नाइनटीन सेवेंटी का टाइम आ गया। तो ये अब टाइम कहाँ से है? तो ये वाला जो टाइम है ये एक स्टैंडर्ड टाइम है जो हमारा वी एस कोड लेता है और इसके रेफरेंस से वो बाकी टाइम को सेट करता है। तो अब इसके अंदर अगर मैं यहाँ पे आके ज़ीरो के साथ टेन ऐड कर दूँ, वन थाउजेंड ऐड कर देता हूँ, यहाँ पे मैंने टेन थाउजेंड ऐड कर दिया, तो देखिए हमारे इसी टाइम टाइम में टेन सेकेंड्स का फ़र्क आ जाएगा। मैं इसको सेव करता हूँ और से अच्छा आप लोगों को ये बात तो पता होगा जो ये टाइम मिली सेकेंड्स में है, तो मैं इसमें सेव करके अपने ब्राउज़र पे जाता हूँ तो आप देखें टेन सेकेंड्स का फ़र्क आ गया। पाँच बजे से पाँच के आगे हमारे टेन सेकेंड्स में फ़र्क आ गया टेन सेकेंड्स का। तो इसके साथ साथ हम देखेंगे हम एक न्यू डेट कर देते हैं और उस न्यू डेट के अंदर मैं आपको बता देता हूँ, हम लिखते हैं इसको कमेंट से बाहर निकाला और इसके अंदर हम न्यू डेट के अंदर एक डेट दे देते हैं। लाइक मैं देता हूँ 2021 या 2022। अगर कोई 2022 में ये वीडियोस देख रहा हो तो उसको वेलकम कहते हैं हम और उसके साथ लिखते हैं 10 और फिर हम 10 लिख देते हैं। तो इसको सेव करके हम जाते हैं और अपने ब्राउज़र, बल्कि हमने यहाँ पे ना इसको डेट को इस तरह रेफरेंस नहीं देना, सेव किया और सेव करके हम अपने ब्राउज़र में जाते हैं, आइडेंटिफाइड। अच्छा हाँ, यहाँ पे मसला आ रहा है टेक्स्ट का, तो मैं इसमें से ई रिमूव कर देता हूँ। कंट्रोल सेव किया, सेव करके मैं आया वापस, तो देखिए हमारा ये नवंबर टेन ट्वेंटी ट्वेंटी का टाइम आ गया और ये टाइम भी हमारा इसी रेफरेंस से आ रहा है, ये जो 1970 वाला है। तो हम अपने वी एस कोड में वापस जाते हैं और मैं आपको यहाँ पे एक और चीज़ बता देता हूँ। लाइक हमारे यहाँ पे मैं आता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि हमारी न्यू डेट किस तरह सेट होती है। तो न्यू डेट के अंदर जो मैंने इसके अंदर लिखा, ये हमारा कैसे आएगा, ये हमारा आएगा सबसे पहले ईयर, ईयर के बाद हमने आवर्स लिखे हुए हैं, हम लिखेंगे, उसके बाद हम मिनट्स लिखेंगे, मिनट्स के बाद हम सेकंड्स लिखेंगे, और उसके बाद अगर हम चाहें तो मिली सेकेंड्स लिख सकते हैं। तो ये हमारा एक छोटा सा सिंटैक्स है जो हम अपना टाइम को जब लिखेंगे तो इस रेफरेंस से लिखेंगे, इस मेथड तरीके से लिखेंगे। उसके बाद हमारे पास कुछ फंक्शंस आ जाते हैं हमारे टाइम्स के, डेट एंड टाइम्स के, तो हम उनको भी देख लेते हैं। तो मैं कहता हूँ फंक्शन है हमारा और मैं उस फंक्शन को लेके चलता हूँ। मैं कहता हूँ लेट, लेट आपने क्या करना है, लेट मैं अपना ईयर चाह रहा हूँ तो मैं कहूँगा let year is equal to new date dot get full year, और मैं इसके साथ इसको लगा देता हूँ। अब जैसे ही मैं इसको सेव करता हूँ, सेव करके मैं अपने ब्राउज़र पे आता हूँ, तब देखते हैं क्या रिएक्शन आता है। इट्स नॉट अ कंस्ट्रक्टर, मेरे ख्याल से मैंने स्पेलिंग मिस्टेक की है तो मैं उसको देख लेता हूँ, सिंटैक्स की मिस्टेक है तो मैं वापस अपने वी एस कोड में जाता हूँ और वी एस कोड में जाके देख लेता हूँ इसको। तो हमने इसको इस तरह नहीं लिखना, हमने लिखना है गेट और उसके बाद जो हमारा फुल और फुल का एफ और ईयर का वाई हम बड़ा लिखेंगे, और इसके साथ साथ हम जो लिखेंगे, हमने न्यू डेट अपनी दे दी और इसके बाद हम इसको कंसोल डॉट लॉग भी कर लेंगे। तो इसके साथ साथ हम इसको कंसोल डॉट लॉग भी कर लेते हैं। तो हम इसको इस कॉपी पेस्ट करते हैं, कंट्रोल सी किया हमने और नेक्स्ट लाइन पे जाके कंट्रोल वी करते हैं और अपना नाम चेंज कर देते हैं, लाइट टेक्स्ट से हम इसको ईयर पे ले आते हैं। कंट्रोल एस से इसको मैं सेव करूँगा और सेव करने के बाद मैं अपने ब्राउज़र में जाके देखता हूँ तो still new date is not defined. तो इसमें हम क्या करेंगे, तो अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे हमारा कहाँ पे मसला है, अव्वल तो हमारा जो मसला है हम यहाँ पे न्यू डेट नहीं, इसको टी एक्स टी को लिखेंगे क्योंकि हम इसको चेंज करना चाह रहे हैं। तो मैं जाता हूँ अपने इधर और न्यू डेट की बजाय मैं टी एक्स टी लिखता हूँ, एंटर करता हूँ T X T dot get full year और इसको मैं सेव करके देखता हूँ रिजल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो देखिए हमारा 2022 आ गया। तो इस तरह हमारा ये वाला ईयर आ रहा है, अगर मैं इसको चेंज करूँ ऊपर से तो यहाँ पे भी हमारा चेंज हो जाएगा। मैं 26 करता हूँ, मैं इसको सेव करता हूँ, सेव करके वापस आते हैं, देखिए 2026 आ गया। सेम मेथड से आप इसका मंथ फाइंड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको गेट डेट गेट मंथ करना पड़ेगा। तो थोड़ा सा सिंटैक्स चेंज है तो इसलिए मैं आपको बता देता हूँ। मैंने इसको कंट्रोल कॉपी किया और उसके बाद मैं यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर देता हूँ। लेकिन अब मैं यहाँ पे इसको मंथ कर देता हूँ या और, और जो भी आप करना चाहते हैं आप वो कर सकते हैं। मैंने मंथ किया इसको और साथ साथ ही मंथ कर दिया और इसके साथ साथ मैं यहाँ पे अपने सिंटैक्स को भी चेंज करूँगा और सिंटैक्स को चेंज करके गेट मंथ कर दूंगा, या अगर मैं डेट फाइंड करना चाह रहा हूँ तो मैं गेट डेट कर दूंगा, जो भी मैं फाइंड करना चाह रहा हूँ मैं वो कर दूंगा। तो फ़िलहाल मैं यहाँ पे मंथ फाइंड करना चाह रहा हूँ, मैं मंथ कर देता हूँ इसको, और मंथ करके मैं इसको जैसे ही सेव करूँगा तो हमारे पास मंथ आ जाएगा जो हमने ऊपर दिया हुआ है। तो हमारे पास टेंथ मंथ आ गया जो हमने यहाँ पे टेंथ दिया हुआ है। तो ऊपर आपको इस सिंटैक्स में एक और बात बताता चलूँ, हमने यहाँ पे ईयर डाला और डाला, मिनट डाला और इसके बाद हम यहाँ पे सेकंड्स भी डाल सकते हैं। तो मैं इसके बाद कहता हूँ 56 सेकंड्स। तो मैं जैसे इसको सेव कर दूँ करूँगा तो हमारे पास सेकंड्स में भी टाइम आ जाएगा यहाँ पे। तो कहाँ पे था हमारा 8, तो नवंबर 12 26 और मिनट और सेकंड्स। तो सेकंड्स में टाइम क्यों नहीं आया? तो ये तो हमने वो दिया ना, आपने उसको ईयर मंथ और डेट दिया और उसके बाद हमने इसको 56 जो देना था वो हमने देना था। तो सॉरी यहाँ पे गलती हुई सिंटैक्स में, आप लोगों ने प्ले क्या करना है, मंथ है, मंथ के बाद ईयर है, ईयर के बाद हमारा मंथ आएगा, मंथ के बाद डेट आएगा, फिर और आएगी। तो ईयर, ईयर के बाद मंथ, मंथ के बाद हमारा डेट, डेट के बाद और minute second, month year month date और, और मैं इसको 6 कर देता हूँ और 6 के साथ साथ मैं कहता हूँ यहाँ पे हमारे पास मिनट, कितने मिनट देना चाह रहा हूँ, 45 मिनट, 45 मिनट के बाद सेकंड 3 सेकंड्स। इसको सेव करता हूँ और सेव करके अब हम देखते हैं तो जी बिल्कुल सही, अब हमारा सारा कुछ सेट हो गया है। तो अब हम बाकी जो अपना डेट और मिनट्स फाइंड करना चाहते हैं उसमें भी get dot month, get dot hours, get dot date हम करके फाइंड कर सकते हैं। तो इसके साथ साथ हम एक और काम कर सकते हैं, हम सेट डेट कर सकते हैं, सेट मिनट कर सकते हैं और डिफरेंट काम कर सकते हैं। लाइक अगर मैं करना चाहूँ कि यहाँ पे न्यू डेट को सेट करना चाहूँ तो मैं वो भी कर सकता हूँ कि मैं अगर यहाँ पे आपके सामने सिंपल एक लाइन लिखूँ मैं कहता हूँ टी एक्स टी, क्योंकि हमने पहले variable T X T use किया था तो अभी मैं इसको टी एक्स टी यूज़ करूँगा। मैं कहता हूँ T X T set, set date का आ गया सेट डेट, और जैसे ही मैंने सेट डेट किया उसके बाद मैं डेट को सेट कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे आऊँगा और यहाँ पे 5 दे दूँगा। 5 क्लिक के मैं इसको सेव करता हूँ और सेव करने के बाद आप इसको देख सकते हैं। तो मैं इसको सेट करने के साथ साथ कंसोल डॉट लॉग भी कर दूँ। तो मैं जाता हूँ और लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और console dot log T X T कर दूँगा। टी एक्स टी इसको मैंने सेव किया। सेव करके मैं अपने ब्राउज़र पे जाता हूँ तो हमारा टाइम अब देखिए यहाँ पे डेट 10 की बजाय 5 आ गई। इससे सिमिलरली इसी मेथड से आप मिनट्स भी सेट कर सकते हैं। आप इसके बाद हम एक और आपको ये इसकी डेट्स की किस तरह सेटिंग्स हैं आपको समझ आ गई होगी कि किस तरह हम डेट्स पुट कर सकते हैं, टाइम्स पुट कर सकते हैं, अपना कैलेंडर क्रिएट कर सकते हैं। तो इस क्लास को ख़त्म करने से पहले हम एक कैलेंडर क्रिएट करके देखते हैं कि हम रियल टाइम कैलेंडर कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम अपने वी एस कोड में जाते हैं और वी एस कोड में जाके जैसा कि हमने देखा था कि हम किसी भी चीज़ को रिपीटेडली इंक्रीज़ करना चाहें तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, उसके लिए हम सेट इंटरवल यूज़ करते हैं। तो हम जाते हैं, हम यहाँ पे आके सेट इंटरवल को यूज़ करेंगे। उससे पहले हम थोड़ी सी इसके टेक्स्ट को कर लेते हैं, सेट कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, मैं इधर एक स्पैन क्रिएट कर लेता हूँ, स्पैन, और स्पैन को आईडी दे देता हूँ एक, ID is equal to time, और इसके बाद जाके मैं इसके अंदर अपना इस सेट इंटरवल करता हूँ। तो मैं कहता हूँ सेट इंटरवल, और जैसे ही मैं सेट इंटरवल करूँगा तो मेरे पास एक फंक्शन आ गया। तो मैं इसको रिमूव कर देता हूँ क्योंकि फंक्शन मैं नीचे अलहदा से क्रिएट करूँगा। तो मैं यहाँ पे आके इस फंक्शन को रिमूव करता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करूँगा अपडेट के नाम से, जो मेरे टाइम को अपडेट करता रहेगा। अपडेट, और अपडेट के बाद मैं क्या करूँगा, मैं इसको भी पुट कर लेता हूँ और इंटरवल यहाँ पे इंटरनल इंटरवल लिख दूँगा। लाइक मैं चाहता हूँ कि 1000 हर एक सेकंड के बाद मेरा इंटरवल इंक्रीज, जो टाइम जो है वो रिफ्रेश हो। तो उसके लिए मैं 1 सेकंड का टाइम दे देता हूँ, 1000 मिली सेकेंड्स। और नीचे मैं जाता हूँ और नीचे जाके मैं अपडेट का एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ। तो मैं कहता हूँ फंक्शन, फंक्शन के नाम की जगह मैं लिख देता हूँ अपडेट, और उसमें मैं अपना एक छोटा सा कोड एंटर करूँगा तो हमारा टाइम सारा सेट होके आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह हम अपना टाइम क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं इसके अंदर छोटा सा काम करूँगा, मैं कहूँगा time dot inner H T M L, तो इसके साथ मैं कह दूँगा इज़ इक्वल टू और इज़ इक्वल टू मैं इसको सिंपल अपना एक फंक्शन दे दूँगा, और मैं इसको अपना कौन सा फंक्शन दूंगा वो मैं जाके देख, देख लेता हूँ। मैं इसको न्यू डेट का फंक्शन दे दूंगा। मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ इसको, एक ये वाला ऑब्जेक्ट मैं इसको दे दूंगा। तो मैं कंट्रोल सी किया मैंने और नीचे जाके इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब अगर हम इसको सेव करके वापस जाते हैं अपने ब्राउज़र पे तो देखते हैं हमारा, ये देखिए हमारा एक क्लॉक क्रिएट हो गया जो जिसको हर सेकंड बाद जिसका टाइम चेंज होना चाहिए था, बट ये अभी तक चेंज नहीं हो रहा। हम जाके चेक कर लेते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। हमारे इंटरवल में कुछ मसला आया तो हम उसको देख लेते हैं। अपडेट, तो हम यहाँ पे देख लेते हैं इसको। हमने सेट इंटरवल किया है, सेट इंटरवल के बाद हमने इसको अपडेट भी किया है, फंक्शन का नाम लिखा, फंक्शन के नाम के साथ साथ तो हमारे इधर प्रॉब्लम क्या आ रही है देख लेते हैं। हाँ, हमारे यहाँ पे जो बेसिक प्रॉब्लम आ रही है, हमने जब इंटरवल्स को पढ़ा था तो हमने कहा था यहाँ पे हम फंक्शन को कॉल नहीं करेंगे, सिर्फ फंक्शन का नाम लिखेंगे। तो इसको अब हम सेव करते हैं और सेव करके हम अपने ब्राउज़र में जाते हैं तो देखिए हमारा क्लॉक तैयार हो गया। अगर आप इस पर स्टाइलिंग देना चाहें तो स्टाइलिंग भी लगा सकते हैं थोड़ी सी, लाइक इसको जस्टिफाई कंटेंट करके सेंटर कर सकते हैं, और उसके बाद आप इस पर थोड़ा सा बैकग्राउंड कलर लगा सकते हैं, डिफरेंट आप इस पर सेटिंग अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हमारा सिंपल मेथड था जिसके ज़रिए हम अपना कैलेंडर तैयार कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको डेट एंड टाइम की समझ आई होगी। तो ये छोटा सा प्रोजेक्ट भी है, तो इसमें स्टाइलिंग आप लोगों ने खुद लगानी है, ये आपका एज अ क्विज़ है। तो उम्मीद करता हूँ आपको इसकी समझ आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। खुदा हाफिज़।